है यह लो फ्रेंड्स यह आज देखते हैं एक ने टॉपिक के बारे में ग्रोथ रेगुलेटर हार्मोन जो प्लांट्स हार्मोन होते हैं थोड़ा सा हम लोग जान जाते हैं कि हार्मोन क्या होता है हार्मोन क्या है जो पौधों में जो भी केमिकल स्रेक्शन सब जो केमिकल जो भी क्रियाओं चलती रहती है उन्हें कंट्रोल किया जाता है उन्हें प्रमोट क्याता है उन्हें इनिविट क्याता है तो यह सब काम होता है जो केमिकल सब्स्टांस करता है वह हार्मोन क्यलाता है होने क्रियाओं की गयाने की कैके हुए की बार्थ के अधिव सहरें होने क्रेफांट क्यांद कर आशंक को बोलते हैं हर्मोन सब सासरों हो रुए हो हुए को यह व्रिद्धी और विटास को ज़िए फोच बढ़ावा देना रहता है वह उन्हें बढ़ाते भी उने प्रमोट करते हैं इस उन्हें फार्मोन को पर हर्मोन को फिर इनिवेट नहीं leerôm सब्सक्राइब करते हो पढ़ाते हैं जो उन्हें जैसे छोटे हैं तो उन्हें बढ़ा रहे हैं चोटा कोई सब्सक्राइब करते हैं जो बोलते हैं तो वैसे प्लांट को रोक देता है वह वो जाता है वह इन्हेंटर कोई प्रणट को छोटे ही रहाते हैं उनके ग्रोथ रोख देता है हार्मोन तो वह कहलाते है है प्रोट इनियवेटर हार्मोन इस में अलग अलग एक्टेक के तो प्रोमोटर हार्मोन वह क्या लेंगे हैं और जीबरेलीं cytokine, florigins, traumating, बहुत सारे हर्मों होते हैं, आपको कुछ harмone के बारे में, discuss कर रहे हैं, तो growth promoter हर्मोन में, क्या-क्या है, auxilin, zebralein, cytokine, florigins, traumating, उसी तरह, growth inhibitor harmon में, किसको र Character हैं? growth inhibitor harmon में, हम लोग रखते हैं, abscisic acid, अए एक Add-2 लिम्स यहां पर एक चीज नोट करएं जब लग से डिस्कर्ट करूंगी एक बारे में तब मैं इसी आगे बताऊंगी एक ऐसा हार्मोन इसी सप्स्कृ जरूरी ओं यहां जरूरी पॉइंट है जो गैसे कभा का होता है वो है इती है यह आपका होता है gaseous state में इतिलीन जो होता है वो gaseous state में आपको मिलता है अब आप एक एक करके discuss करते हैं कि growth promote hormone क्या है इंका function क्या है suppose oxyn के बारे में हम discuss कर ले रहे है oxyn क्या है oxyn इसको हम लोग बोलता है गृधी मापत hormone मतलब कि इसे growth को ना पा जाता है किस plant का कितना growth हो रहा है यह इस पर depend करता है oxyn के quantity बारे अगर किसी plant का oxyn level बहुत high रहेगा किसी plant में oxyn बहुत ज़्यादा रहेगा तो उस plant का growth बहुत ज़्यादा होगा जैसे suppose कीजिए sunflower को आप दे लीजे sunflower का plants आपने देखा होगा कि बहुत लंबा लंबा होता है क्यों? due to deposition of oxyn hormone इसलिए क्योंकि उसमें oxyn tip में बहुत ज़्यादा होते हैं वो क्या करते हैं? जैसे जैसे sun जिधर जिधर जाते हैं वो sun के तरफ मूँ करके घूमते जाते हैं जिधर sunlight उसको मिल रहा है उसको oxyn बहुत ज़्यादा है उसमें तो sun जिधर मिल रहा है plant उतना ही grow करते जा रहा है बहुत लंबा-लंबा plant होता है sunflower का due to oxyn और root नीचे तरफ grow करता है कि उसको light नहीं मिल रहा है तो root नीचे तरफ यह यही mechanism को हम लोग बोलते है phototropism और geotropism phototropism means क्या होता है जो sunlight के तरफ grow करता है और sunlight के opposite जो करता है वो है root तो जिधर जिधर हो गया तो oxyn क्या हो जाता है यह व्रिधी इससे नापा जाता है कि plants में कितना व्रिधी हो रहा है कितना growth हुआ है इसलिए इसको व्रिधी मापक भी बोलते है growth hormone व्रिधी जिससे नापा जाता है जिससे growth को हम लोग measurement करते हैं उस instrument को भी हम इसके नाम पर ही बोले है sorry oxyn के नाम पर ही हम इसका नाम रखे है oxynometer oxynometer oxyn के नाम पर ही इसका नाम इस instrument का नाम auxinometer पड़ा है, ठीक है, auxin के क्या है? auxin के बारे में इसके और भी इसमें help करते हैं, जो इसमें दो टरम बताएं थे, फोटोट्रोपिजम और जियोट्रोपिजम और और अगर देखें तो और जिन के खोज किस ने की थी 1880 में 1880 में डार्विन ने ठीक है 1880 में डार्विन ने आउजन की खोज की थी हो चैने के ऐसे पए अब सुद्ध के बारे में लेखते हम जिबरेली के दिखा गया था ना की जैसे इसके डिसकवरी के पारे लोग तो जपान में जो किसानलोग जो राइस प्लांट रोग ते थे उन्होंने नोटिक्ष किया कि प्लांट बहुत ही लंबे-लंबे हो गया है ब बजसी होरा पार में यह रूट नाम के साइसंस्ट में इसको स्चों किया कि यह जीव्रैलीC एसीड है जे आल समय षच्कवरिं होते गया जीएंध कोम लोग जीएर से शेभ दोगेंट करते हैं तो जिब्रेलिन क्या करता है यह एक तरह से देखे तो काउंटर भी करता है और जिब्रेलिन क्या करता है यह विद्धी को नियंतरन करता है इसको हम लोग क्या क्या जाता है ग्रीद्धी मियंतरन हार्मोन ग्रोथ कंट्रोलर हार्मोन तो इसको हम लोग जिब्रेलिन को बहुते हैं ग्रोथ कंट्रोलर हार्मोन मतलकी हृद्धी नियंतरन हार्मोन ठीक है? ग्रोथ कंट्रोलर हार्मोन इसको मैं लूग बोलते हैं apprendre को बहुत important question है इसको मैं लूग बोलते है जिबरेलिन को ग्रोथ कंट्रोलर हार्मोन ठीक है यह नियंतरन करता है उसमें अब आते हैं हम लोग Cytokinin, Cytokinin, Cytokinin हो जाता है, Cell, Cytokinin, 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 Cyt विभाजन की सेल डिवीजन सिस्फटा की विभाजन में मदद करता है साइटो काईणी साइटो काईणी अलगला तरफ की इसके कैटेगोरी में रखा गया जो नाचुरल होते हैं उन्हें नाचुरल साइटो काईणी के करें्स क् publishers और जो और हैं उनकी सọवेक hop di घंच को हम अंगर नाच्रल और इस में तो त्य दोль दोений नाच्रली प्रास प्क्राइपन्ली के जिसे सिंधेज में सिंफिस कर रहा रहा ता प्रांक में ़ो उसे बोलता हैसिद स्यट्रिक इसा किये जिसए . इसा इस तेटीन विखा मुद्ध पृति अ क्योडई और से तेनन कीब आता है कैनी जे हो nyanandai fenylurea है तो Kinitin जो होता है वह पुझा से लेकिन वो नेज़के है वह अपने से के ऐंक यह है यह झाय मीटिन काइनिटीन एक ऐसा हार्मोन है जो नाचुरल होते हुए भी उसे सिंथेटिक के कटेगरी में रखा गया है क्यों इसलिए कि वो नाचुरल अकरिंग है बट वो प्लांट्स के अंदर नहीं होता है उसे सिंथेसाइज करा जाता है इसलिए उसको सिंथेटिक साइटिक के कटेगरी में रखा गया है इसलिए उसको सिंथेटिक साइटिक के कटेगरी में रखा गया है फ्लोरीजेंस फ्लोरीजेंस टर्म से ही पता चल रहा है फ्लावर फ्लोरीजेंस मतला फ्लोरल फ्लोरल पता चल रहा है फ्लावर तो हम इसको लिखेंगे, help in increase of, help in increase in number of flowers, यह फूलों के संख्या को बढ़ाने में मदद करता है, बहुत बढ़ देखे होंगे, आप विंटर सीजन में, छोटे छोटे पॉर्स में, जो प्लांट सब होते हैं, लेकिन बहुत ज्यादा फूल से भड़ाने में, होते हैं, चोटे चोटे परपल, या लो, रेड, वाइट, हर कलर के फ्लावर, देखेंगे, वह आप देखेंगे, कि बहुत ज्यादे नमर में मिल रहे हैं, या जिसे, जब साधियों का सीजन आता है, उस समय आप देखेंगा, बालों में लगाने क्ले, जो गजरा वगरा होता उसमें खुब सारा फूल होते हैं, वह सब बहुत ज़्यादा नमर में खिलते हैं, तो वह किस हार्मों के छो हो रहा है, फ्लोरिजेंस हार्मों के तो, फ्लोरिजेंस हार्मों एक ऐसा हार्मों है, जो की हेल्प करता है, फ्लावर्स के खिलने में, ट्राव मेटिन, ट्राव म भरता है इसलिकोफ इसको भुर्ष तर्दाहि है इसलिक करता है मतलब क्लात हुम्हा misιο करना समय मिच오या आता है जैसे कि कोई है प्लांन को हम रोब कार देते रही से अपने देखा होगा कि सी तर्दाट को पार्ड दिया जाता है वो जो गोंद जैसा सब्स्टांस है यही वो ट्रॉमेटिन काम करता है वो वहाँ पर भर देता है घाओ को जो हम लोग दवाव लगाते हैं तो हम लोग खुन बहना रुख जाता है तो उस तरह यह प्लांट्स के घाओ को भर देता है ट्रॉमेटिन बहुत ज़रूरी काम करता प्रामेटिन दका में पेर पौदे के घाव को भर देना जब भी कोई हिसा कट जाता है तो वहां से कुछ सब्स्टांस निकल की जम जाता है वह गुंद जैसा बन जाता है इस तरह उसका घाव भर जाता है यह सर्मों गया अब हम निच्ट आते हैं ग्रोथ इनिवेटर हार्मोन क्या है एपसिसिक एसिक एसिक को हम लोग ABA से डोनेट करते हैं इसके टाइप अलग अलगतर रखे हैं जैसे एपसिसिक एसिस में हम लोग बोल सकते हैं क्या यह ओका क्यान की एक तरह का एक अवपसिसी करणे को रोक में में गरोक देटा है यह ऑंकुरत को रोप्र डिता है एक र्यूकश क्या करता है श्ब्लोप में धंड चिंट ट्यूंट। इन्हेट प्लांट ग्रोथ एप्सिसी के सिट क्या करता है इन्हेट प्लांट ग्रोथ यह प्लांड ग्रोथ को इन्हेट कर देता है मतलब की रोथ देता है अब क्या है अब आते हैं इथिलिन गैस में इथिलिन गैस क्या एक जो मैंने बहुत इंपोर्टेंट बताया था इथ इस चीज को जरूरी है देखना कि यह आपको सिफ गैसे स्टेट में मिलता है इधिली में तो यहां यहां यह डेख रहे हैं कि यह रोग देता है जैसे कोई फ्लावर एक खील के छोटा में ही रूप जाता है वह आगे नहीं खींता है है कोई फ्लाव चोटा-छोटा ही रह जाता है बड़ा नहीं हो पाता पक नहीं पाता है इस सब एकसी है क्या करता है यह जो आम है यह केला है यह सब प्रोडियेट चीज यहां जाना इथिलीन और एसीटीलीन में थोड़ा सा कंफ्यूजन हो जाता है एसीटीलीन क्या है जब हम लोग जैसे कोई आम कच्छा है उसको निकाल कर अगर हम लोग आर्टिफिशली पकाते हैं तो वह हम लोग हेल्प लेते हैं एसीटीलीन का क्या करत हैं तो वह आपका एसीटीलीन बन जाता है ठीक है तो वह एसीटीलीन की वाज़ा से जो फ्रूट्स है वह आपका आर्टिफिशली पक जाता है और जब नाचिरली पकना होता है तब वह पकता है इथिलीन की वाज़ा से इसका मेन फंक्शन क्या है फ्रूट राइपीनिंग तो इधिलीन का मेन फंक्शन है फूट राइपिनिंग में होता है इसे इधिलीन को 1901 में रसें सेंटिस्ट डेमिट्री ने डिस्कवर किया था लेगे में उतना जालना है कि इस चीछ को इंपोर्टेंट है इस चीछ को जालना बहुत जरूरी है कि एक ऐसा हार्मोन है जो गैस प्राइट को जर्डिविजन में help करता है फ्लोरीजेंस फूलों को खिलने में मदद करता है ट्रॉमेटिन घाओ को घरता है आपकिसित एस प्लांक्स ब्रोथ को रोक देता है बीच के अल्कुरन को रोकेगा सब चीछ को यह रोकेगा यह बाठा का काम करेगा इसने क्या करत ता फ्रोट राइटिनी का काम करता है, नाचरली फ्रोट को पकाता है, यह सब हो गया, ग्रोथ रेगुलेटर हार्मोन, थैंक यू